हेलो व्यूअर्स, आज के एपिसोड में आपका स्वागत है। तो चलिए पहले पिछला अभ्यास प्रश्न देख लेते हैं। हाल ही में किस देश ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सर्वोच्च सम्मान प्रदान किया? ऑप्शंस थे फिजी, ऑस्ट्रेलिया, मेडागास्कर या फिर माली। तो इसका सही जवाब था ऑप्शन ए फिजी। चलिए इसका विश्लेषण देखते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को हाल ही में फिजी के सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया गया। उन्हें ये सम्मान उनके वैश्विक नेतृत्व की पहचान के लिए फिजी के प्रमुख सितविनी राबुका द्वारा प्रदान किया गया। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री ने तीसरे भारत प्रशांत द्वीप समूह सहयोग यानी एफआईपीआईसी शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए हाल ही में पापुआ न्यूगिनी की यात्रा की। इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी को फिजी के साथ साथ पापुआ न्यूगिनी के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। चलिए अब आज का पहला सवाल। सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की नियुक्ति का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद एक सौ चौबीस एक, अनुच्छेद एक सौ चौबीस तीन, अनुच्छेद एक सौ छब्बीस या फिर अनुच्छेद एक सौ उनतीस। तो सही जवाब है ऑप्शन बी, अनुच्छेद एक सौ चौबीस तीन। हाल ही में भारत के मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ द्वारा भारत के सर्वोच्च न्यायालय में दो न्यायाधीशों, न्यायमूर्ति प्रशांत कुमार मिश्रा और न्यायमूर्ति के वी विश्वनाथन की नियुक्ति की गई है। इनके शामिल होने के साथ ही सर्वोच्च न्यायालय में चौंतीस न्यायाधीशों की निर्धारित स्वीकृत संख्या पूर्ण हो गई है। सर्वोच्च न्यायालय में वर्तमान में चौंतीस न्यायाधीश, एक मुख्य न्यायाधीश और तैंतीस अन्य हैं। न्यायाधीश के रूप में नियुक्ति के लिए योग्यताओं की बात करें तो संविधान के अनुच्छेद एक सौ चौबीस तीन के अनुसार एक व्यक्ति को सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया जा सकता है। व्यक्ति को भारत का नागरिक होना चाहिए। एक उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में कम से कम पाँच साल या लगातार दो ऐसी न्यायालयों में सेवा की हो। वैकल्पिक रूप से कम से कम दस वर्षों के लिए एक उच्च न्यायालय का अधिवक्ता या कुल मिलाकर दो या दो से अधिक विभिन्न न्यायालयों में अधिवक्ता रहा हो और राष्ट्रपति की राय में एक पारंगत न्यायविद होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मुकुर्थी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, केरल या फिर तमिलनाडु? इसका आंसर है ऑप्शन डी तमिलनाडु। मुकुर्थी राष्ट्रीय उद्यान पश्चिमी घाट के तमिलनाडु के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में स्थित एक संरक्षित क्षेत्र है। इस उद्यान को पहले नीलगिरी तहर राष्ट्रीय उद्यान के रूप में जाना जाता था। ये राष्ट्रीय उद्यान लगभग अठहत्तर दशमलव चार छह वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। उद्यान नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का एक भाग है। उद्यान में पर्वतीय घास के मैदान व झाड़ियां पाई जाती हैं। नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व भारत का पहला बायोस्फीयर रिजर्व था जिसे वर्ष उन्नीस सौ छियासी में स्थापित किया गया था। चलिए अगला सवाल, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान भारत का वायसराय कौन था? Lord Linlithgow, Lord Willingdon, Lord Hardinge या फिर लॉर्ड डलहौजी? तो सही जवाब है ऑप्शन ए लॉर्ड लिनलिथगो। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान लॉर्ड लिनलिथगो वर्ष 1936 से 1944 तक भारत के वायसराय थे। द्वितीय विश्व युद्ध वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस से 45 के बीच होने वाला एक सशस्त्र विश्वव्यापी संघर्ष था। इस युद्ध में दो प्रमुख प्रतिद्वंदी गुट धुरी शक्तियां, जिनमें जर्मनी, इटली और जापान शामिल थे, तथा मित्र राष्ट्र जिनमें फ्रांस, ग्रेट ब्रिटेन, संयुक्त राज्य अमेरिका, सोवियत संघ और कुछ हद तक चीन शामिल थे। चलिए अगला प्रश्न, अनुच्छेद दो ए ए के तहत दिल्ली का उपराज्यपाल या एलजी निम्नलिखित में से किस क्षेत्र हेतु अपने विवेक से कार्यकारी शक्ति का प्रयोग कर सकता है? सार्वजनिक व्यवस्था, पुलिस, भूमि या फिर उपर्युक्त सभी। तो सही आंसर है ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी। हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय ने दिल्ली सरकार की याचिका पर विचार करते हुए कहा कि उपराज्यपाल को दिल्ली नगर निगम के सदस्यों को नामित करने का अधिकार देने से निर्वाचित नागरिक निकाय कमजोर हो सकता है। उपराज्यपाल के पक्ष में तर्क दिया कि संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनतालीस ए ए के तहत उपराज्यपाल की शक्तियों और राष्ट्रीय राजधानी के प्रशासक के रूप में उनकी भूमिका के बीच अंतर है। सर्वोच्च न्यायालय ने स्पष्ट किया है कि उपराज्यपाल के पास राष्ट्रीय राजधानी में व्यापक कार्यकारी शक्तियां नहीं हैं जो शासन के अद्वितीय असममित संघीय मॉडल के तहत संचालित होती हैं। न्यायालय ने स्पष्ट किया कि उपराज्यपाल अनुच्छेद दो सौ उनतालीस ए ए तीन ए के तहत केवल तीन विशिष्ट क्षेत्रों में अपने विवेक से कार्यकारी शक्ति का प्रयोग कर सकता है। ये हैं सार्वजनिक व्यवस्था, पुलिस और दिल्ली में भूमि। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किरीट पारिख समिति किससे संबंधित है? नई शिक्षा नीति से, जेल संबंधी सुधार से, पश्चिमी घाट के संरक्षण से संबंधित है या फिर नई गैस मूल्य निर्धारण नीति से? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, नई गैस मूल्य निर्धारण नीति। गैस मूल्य निर्धारण सुधारों पर किरीट पारिख समिति ने कई महत्वपूर्ण सिफारिशें की, जिनका उद्देश्य भारतीय ऊर्जा क्षेत्र में मूल्य निर्धारण के मुद्दों को हल करना था। समिति की प्रमुख सिफारिशों की बात करें तो ये सिफारिशें देश के ऊर्जा परिदृश्य के लिए महत्वपूर्ण प्रभाव डालती हैं। अब बात करें एपीएम गैस के लिए मूल्य निर्धारण की, तो समिति ने एपीएम या प्रशासित मूल्य तंत्र गैस के लिए एक फ्लोर और सीलिंग प्राइस रेंज लागू करने का सुझाव दिया। न्यूनतम मूल्य सुनिश्चित करता है कि गैस की कीमत इन कंपनियों के लिए उत्पादन की सीमांत लागत को कवर करती है। दूसरी ओर आयातित पुनर्गैसीकृत एलएनजी की लागत के नीचे छह दशमलव पाँच डॉलर प्रति एमएमबीटीयू की अधिकतम कीमत तय की गई है। ये मूल्य निर्धारण तंत्र स्थिरता प्रदान करता है और उपभोक्ताओं को अत्यधिक उच्च कीमतों से बचाते हुए उत्पादकों के लिए उचित रिटर्न सुनिश्चित करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वाड समूह में निम्नलिखित में से कौन सा देश सम्मिलित नहीं है? जापान, अमेरिका, भारत या फिर रूस? जवाब है ऑप्शन डी, रूस। जैव विविधता क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने और आपूर्ति श्रृंखला की कमजोरियों को दूर करने के लिए भारत में एक क्वाड नेतृत्व वाले बायो मैन्युफैक्चरिंग हब की संभावित स्थापना। क्वाड समूह की बात करें तो ये भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान का एक समूह है। सभी चारों राष्ट्र लोकतांत्रिक होने के कारण इनकी एक जैसी पृष्ठभूमि है और निर्बाध समुद्री व्यापार और सुरक्षा के साझा हित का भी समर्थन करते हैं। इसका उद्देश्य मुक्त, स्पष्ट और समृद्ध इंडो पैसिफिक क्षेत्र सुनिश्चित करना तथा उसका समर्थन करना है। गौरतलब है कि क्वाड का विचार पहली बार वर्ष 2007 में जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आबे ने रखा था। अंततः वर्ष 2017 में भारत, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और जापान ने एक साथ आकर इस चतुर्भुज गठबंधन का गठन किया। चलिए अगला सवाल, पुष्कर मेला किस भारतीय राज्य में आयोजित प्रमुख सांस्कृतिक मेला है? राजस्थान, पंजाब, असम या फिर गोवा?
तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन ए राजस्थान। पुष्कर मेला भारत के सबसे बड़े मवेशी मेले में से एक है। इस मेले को स्थानीय रूप से कार्तिक मेले के रूप में भी जाना जाता है। ये राजस्थान के अजमेर जिले के पुष्कर शहर में आयोजित किया जाता है। ये मेला भारत के सबसे बड़े ऊंट, घोड़े और पशु मेलों में से एक है। पशु व्यापार के अलावा पुष्कर झील हिंदुओं के लिए एक महत्वपूर्ण तीर्थ है। इस मेले में सांस्कृतिक कार्यक्रमों और प्रतियोगिताओं में मटका बस्ट, सबसे लंबी मूछे प्रतियोगिता, दुल्हन प्रतियोगिता, ऊंट दौड़ और अन्य शामिल हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन उत्तर प्रदेश के कितने शहरों में किया जाएगा? तीन, चार, पाँच या फिर सात? तो जवाब है ऑप्शन बी चार। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स संक्षिप्त में के आई यू जी की शुरुआत उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध नगर में कबड्डी के मुकाबलों के साथ हुई। इन खेलों का आधिकारिक उद्घाटन 25 मई को लखनऊ में हुआ। ये इन खेलों का तीसरा संस्करण है। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 3 जून तक चलेंगे और इसका समापन समारोह वाराणसी में आयोजित किया जाएगा। इन खेलों का आयोजन चार स्थानों गौतम बुद्ध नगर, लखनऊ, गोरखपुर और वाराणसी में किया जाएगा। हालांकि निशानेबाजी की स्पर्धा नई दिल्ली में होगी। के आई यू जी भारत सरकार की खेलो इंडिया पहल का हिस्सा है, जो जमीनी स्तर पर खेलों को बढ़ावा देने और देश भर से युवा प्रतिभाओं की पहचान करने पर केंद्रित है। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के तीसरे संस्करण में देश भर के लगभग 200 विश्वविद्यालयों के लगभग 4000 एथलीट प्रतिस्पर्धा करेंगे। आपको बता दें कि के आई यू जी के इस संस्करण में रोइंग इवेंट की शुरुआत हो रही है। चलिए अब नोट कर लीजिए आज का अभ्यास प्रश्न। नीति दर्रा किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है A Himachal Pradesh, B Sikkim, C Maharashtra या फिर डी उत्तराखंड। तो सवाल का जवाब कमेंट सेक्शन में देना मत भूलिएगा। मुलाकात होगी अगले एपिसोड में, तब तक के लिए जय हिंद।